नमस्कार दोस्तों स्वाकत है आपका हमारे चेनल दाकड़ ओनलाइन इस्टेडी में इस वीडियो में हम राजिस्तान सामानी ज्यान से संबंदित 500 प्रश्ण को देखने वाले हैं और ये 500 प्रश्ण जो है वो राजिस्तान कॉंस्टेबल के एक्जाम में पूछे गए हैं उ दुंगरपूर बासवाडा का प्राचिन नाम क्या है तो दुंगरपूर बासवाडा का प्राचिन नाम वागड़ है अगला प्रश्ण है अरावली प्रवत्ष्रंकला का अधिकांस भाग है तो अरावली प्रवत्ष्रंकला का अधिकवांस भाग उदेपूर जिल्ले में ह अगला है राजस्तान को दो भागों में बाटने वाली सम वर्चा रेका है तो राजस्तान को दो भागों में बाटने वाली सम वर्चा रेका 50 cm है अगला प्रशन है राजस्तान का अंतराश्टे सीमा पर इस्तित जिल्ला है तो विका नेर दोस्तों यह ओप्शन वाले प्रश तो राजस्तान बारत के उत्तरपर्षिम भाग में इस्तितомина हैं अगला प्रश्ने इस नदी को शांगपो के नाम से जाना जाता है तो चीन के अंदर प्रहाव्पुत्री नदी को सांगपो के नाम से जाना जाता है जाना प्रशने baan गंगा नदी का उद्गम इस्तल कहा है तो बान गंगा नदी का उद्गम इस्तल विराट नगर की पहड़िया जहिपूर के पास में है अगला प्रशन है कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है तो माही नदी अरब सागर में गिरती है अगला प्रशन है राजस्तान में चूल आ रहा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें साथ के साथ में अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर दें और हां अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप प्रश्न आता है राजस्तान में मीठे पानी की जील यह समण्द उदस्ती थे té, निरा गांदी नहर के योजनाकार ते तो इंद्रा अगला प्रश्न है लूनी नदी का जल गिरता है तो लूनी नदी का जल कच की खाड़ी में गिरता है अगला प्रश्न है बनास नदी किस की साहग है तो बनास नदी चंबल नदी की साहग नदी है अगला प्रशन है राजस्तान में सीचाई के साधनों में दिती इस्तान पर है तो सीचाई के साधनों में दिती इस्तान पर नहर है अगला प्रशन है चापी सिचाई प्रियोजना किस जिल्ले में इस्तिते है तो चापी सिचाई प्रियोजना जहलावाड जिल्ले में इस्तिते है अगला है बाल समंध जिल्ल किस जिल्ले में इस्तिते है तो बाल समंध जिल जोधपूर जिल्ले में इस्तिते है उसके पद अगला प्रश्ण है राजस्तान का जल परपात है तो राजस्तान का जल परपात मेनाल जल परपात है जो मांगली मेनाल नजदी पर बना हुआ है जो भिलवाड़ा जिले के अंदर आता है अगला प्रश्ण है इंद्रा गांधी नहर प्रियोजना से संबंधी थे तो इंद्रा गांधी नहर प्रियोजना से संबंधी थे पुंगल, सूरतगर और चारण वाली शाकाई ये तीनों शाकाई इंद्रा गांधी नहर से संबंधी थे अगला प्रश्ण है कौन सी नदी समुद्र में नहीं गिरती तो यमुना नदी समुद्र में नहीं गिरती है क्योंकि यमुना नदी आगे जाके घंगा नदी में मिल जाती है अगला प्रश्ण रामसर कन्वेंशन द्वारा राजस्तान में वेट लेंड गोशित हुए हैं तो केवला देव घना और सांबर जील दोनों वेट लेंड के अंदर गोशित हुए हैं अगला प्रशन है लूनी नदी का उद्गम इस्तल सरवादी किसके पास पड़ता है तो लूनी नदी का जो उद्गम इस्तल है वो अजमेर के नागपार से निर्कलती है तो अजमेर सबसे नजदिक पड़ता है अगला प्रेशन है एश्या की दूसरी सबसे बड़ी कृतिम जील है तो एश्या की दूसरी सबसे बड़ी कृतिम जील जे समंध जील है अगला प्रेशना था राजस्तान की प्राचीन प्राकर्तिक जील है तो प्राकर्तिक जील जो है राजस्तान की वो पुषकर जील है जो अजमेर जीले में इस्तित है अगला प्रेशना था नो लखा सागर की जीले में इस्तित है तो नो लखा सागर बुंदी जीले में इस्ति तो राजिस्तान की खारे पानी की जिले टेथी सागर के अउशेस हैं कोन सी नदी की संप्रक में आती हैं अगला प्रेस्टान में कनक सागर किस नदी पर इस्तित्य थे तो राज़िस्तान में कनक सागर बनास नदी पर इस्तित्यrän उसके बाद आगे जो हम प्रेश्टने अगला में गुणहिन और सांसकर्तिक प्रेस्ट से लिवल Wir at वह ही प्रश्ष्ण है ये अगला हम देखते हैं रमत क्या है तो रमत एक नर्ति-लाटक है उसके बाद मांद-गीत-ध्राजिस्तान की इसीफ चितर से जूड़ा है अगला प्रशन है प्रसिद चित्रकार एम फिदा हुसेन विवाद में पड़े क्योंकि उन्होंने हिंद्यू देवी देवताओं के नगने चित्र बनाए इसलिए विवाद में पड़े अगला प्रशन है सीर पर चित्र युक्त मटके में दिपक रकर किया जाने वाला नर्थ कौन सा है तो वो नर्थ गुडला नर्थ है अगला प्रशने आदिवासियों में लिला मोरिया संसकार किस से संबन्दित है तो आदिवासियों में लिला मोरिया संसकार विवास से संबन्दित है अगला प्रशने कू किस संबन्दित है तो कू भील जन जाती के घरों को कहा जाता है अगला प्रशने ऐसी जन जाती जो मकान बनाकर नहीं रहती तो गाड़िया लुआर अगला प्रशने डूंगरपूर में किस बील का सासन था तो कुशाला नामक बील का डूंगरपूर में सासक था अगला प्रिशन है तेजा जी का मेला कहां आयोजित होता है तो तेजा जी का मेला परवत सर नागोर जिल्ले में आयोजित होता है अगला प्रिशन है गोगा जी का प्रमुग मेला गोगा मेडी हनुमानगड में बरता है जबकि दूसरा मेला कहां बरता है तो गोगा जी का जो दूसरा मेला है, गोगा जी के दो मेले भरते हैं, एक तो सिर्ष मेडी बोलते हैं जिसको और एक धूर मेडी बोलते हैं, तो गोगा मेडी जो है, वो सिर्ष मेडी है, जो हनमानगड जिल्ले में हैं, और जो धूर मेडी है, वो नागोर जिल्ले के अंदर इस्तिते नागोर जिले में दूसरा मेला भरता हैं अगला प्रश्ने चिवो का जो मंदीर है कि नाम से मशूर कारणी माता का मंदीर कहां इस्तिते तो कारणी माता का मंदीर बिकानेट जिले में इस्तिते अगला प्रश्न है जीन माता का मंदीर इस्तित है तो जीन माता का मंदीर सिक्कर जिल्ले में इस्तित है अगला प्रश्न है केला देवी का मंदीर कोरोली जिल्ले में इस्तित है अगला प्रश्न है जंबेश्वर जी का मेला लगता है तो मुकाम बाड मेर के अंदर जंबेश् अगला प्रिश्ण है मास कार्थिक की पूर्णिमा को मेला पुष्कर में भरता है अगला प्रिश्ण है राजिस्तान में भीलो का कुम्ब मेला कहा जाता है तो वेनेश्वर शीव मेला को राजिस्तान में भीलो का कुम्ब मेला कहा जाता है अगला प्रेशन है सुवनगिरी किस किल्ले को कहा जाता है तो सुवनगिरी जालोर के किल्ले को कहा जाता है और सुवनगिरी जेसलमेर के किल्ले सोनारगड को कहा जाता है अगला प्रेशन है घागरोन का किला इस्तित है तो घागरोन का किला जालावार जिले में इस्तित है अगला प्रेशन आता है जुन्हगड का किला बनाने वाला सासक था तो जुन्हगड जो विक्कानेर का किला है उसका सासक महराजराय सी थे अगला प्रेशने तारागड का किला कि सासक ने बनाया तो तारागड का किला अजे राज के दुवारा बनाया गया अगला प्रश्न है चंद्र वर्दाई दुवारा रचित गरंद का नाम है तो चंद्र वर्दाई दुवारा रचित गरंद का नाम पर्थुराज रासो है वर्दा में राजस्तान केसरी नामक समाचार पत्र का संपादन किस ने किया तो राजस्तान केसरी नामक समाचार पत्र का संपादन जो है विजे सी पतिक के दुवरा किया गया था प्रश्ण है राजस्तान सहीति के लेकों को उनकी कर्तियों में कौन सही सुमेलित नहीं है तो विठल दास की करती सही सुमेलित नहीं है प्रश्ण है हरी केली नाटक के रेचिता थे तो हरी केली नाटक के रेचिता विग्रह राज थे अगला प्रिशन है वागडी बोली किस जिले में बोली जाती है तो वागडी बोली डुंगरपूर जिले में बोली जाती है अगला प्रिशन है ता मेवाती बोली से संबंद है तो मेवाती बोली अलवर जिले से संबंद है अगला प्रश्न है था हमीर रासो किस भाशा का गरंते तो हमीर रासो संस्क्रत भाशा का गरंते अगला प्रश्न है ढोला मारूरा दुहा के रचिता कोन है तो ढोला मारूरे दुहा का रचिता कभी कलोड है अगला प्रश्ण है राजस्तान की प्रसिद्ध क्रश्ण भक्त कवियत्री कौन थी तो राजस्तान की प्रसिद्ध क्रश्ण भक्त कवियत्री मीरा भाई थी अगला प्रशन है राजस्तान में जन्में प्रसिद संस्करत कभी थे तो कभी माग राजस्तान में जन्में प्रसिद संस्करत कभी थे अगला प्रशन है हिंदी के एक राज दर्बारी कभी की सरंगार रस की प्रसिद करती है तो पदमावत मलिक मुहमत जाईसी की एक सरंगार रश्य समंदित प्रसिद्ध करती हैं अगला प्रशन है आट बांस बत्तिस गज अंगूल अश्ट परमान विरोक्ती थी तो ये विरोक्ती चंदर बरदाई की थी जो चंदर बरदाई पर्थिराज चोहान के दरबार में रहता था अगला प्रशन है सेटेनिक वर्सेज का लेकक है तो सलमान रश्दी जो है सेटेनिक वर्सेज के लेकक है अगला प्रश्ण है रूपायन संस्तान है तो रूपायन संस्तान जो है कला सहीत्य के अंदर जोदपूर जिल्ले के अंदिर इस्तित है अगला प्रश्ण है पोथी खाना क्या है तो पोथी खाना एक जहिपूर का चित्र कला से संबंदित संग्राले हैं आगे की जो प्रश्ण है वो पस्सु संपधा वो क्रेश्ची से संब्धित है जो कौंस्टेबल के पुराने वाले पेपर में पूछे गए है तो इसमें सबसे पहला प्रश्ण है आप्रेशन फ्लड किस से संब्धित है तो आप्रेशन फ्लड दुग्द उत्पादन से संब् क्यों कि अगयका प्रश्निया राजिस्तान में पशू, चिक्ष्टा, कोलेज विक्का कनेर्न में अगला है। कि आगला हyeong कौन सी घ्खाई की नसल है तो राठी मूरा कांक्रेज थारपाकर यह सारी घ्खाय की नसल है और मूरा जेह हो बेंस की नसल है तो जो मूरा है वो बेंस की नसल है बाकी राटी, कांक्रेज और थार पकर ये सारी गाई की नसल है उसके बाद अगला प्रशन है उट के चम्बडे से विका नेर में बना जल पात्र क्या कर लाता है तो कोपी जल पात्र कर लाता है अगला प्रश्न है राजस्तान में केंदर की साहिता से भेड अउन अनुसंदान केंदर कहां पर इस्तित है तो यह अविका नगर टोक में इस्तित है अगला प्रशन है सरवादिक बक्रियां राजस्तान के किस जिल्ले में पाई जाती है तो सरवादिक बक्रियां राजस्तान के बाडमेर जिल्ले में पाई जाती है अगला प्रश्ण आता राजस्तान का पश्यूदन की दरश्टी से देश में कौन सा इस्तान है तो राजस्तान का पश्यूदन की दरश्टी से देश में पांचवा इस्तान है अगला प्रश्न है थार परकर किस्से समझ दिते तो थार परकर एक पश्चु नसल है जो गाई की नसल है अगला प्रश्न है कोन बेड की नसल नहीं है तो चोकला नाली साहिवाल लोही तो इसमें जो लोही है वो बेड की नसल नहीं है बाकि चोकला साहिवाल वो नाली बेड क नसले हैं अगला प्रशन है भारत में हरित क्रांती के जनक कहलाते हैं तो हरित क्रांती के जनक में स्वामी नाथन कहलाते हैं अगला प्रशन है सरदार सरोवर प्रियोजना का संबंध किन राज्यों से हैं तो सरदार स्रोवर प्रियोजना का संबंद महाराष्ट गुजरात राजिस्तान और उत्तर प्रदेश राज से संबंदी थे अगला प्रशने बणिया किस फसल का ग्रामिन भाषा में नाम है तो बणिया कपास की फसल का ग्रामिन भाषा में नाम है अगला प्रशने राजिस्तान का अन् बंडार श्री घंगा नगर को कह जाता है लब रशने बासमती किस्म है तो बासमती किस्म चावल की किस्म है लब रशने सेवन किसकी किस्म है तो पश्चीमी राजस्तान की जो गास होती है उसको सेवन कह जाता है अगला प्रशना था राजस्तान में उत्पादन में पर्थमि प्रभी की तो आती है कार्षित से राजस्तान में कितने प्रतिश्यता आए् होती ही तो करशी से राजस्तान में 40 प्रतिशत हे करशी योगिय को उसको उन्न आलू फसला कांज तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आप हमारे वीडियो को जुरू लाइक करें साथ के साथ में अपने फ्रेंड को भी शेयर कर दे और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब कर दे अब हम पिछले वर्ष जो कॉंस्टेबल में पूछे गए विज् प्रथम अंत्रिक्ष यात्रिका क्या नाम है तो भारत के प्रथम अंत्रिक्ष यात्रिका नाम राकेश सर्मा है अगला प्रश्ण है जंग लगने से लोहे का भार क्या होता है तो जंग लगने से लोहे का भार बढ़ जाता है अगला प्रश्ण है सूरी की विकरणी उर्ज स्टाइलमेन कहा जा था लब प्रश्ण है त्वंविजन का विस्कार किया दौरा ठेलीविजन का अविस्कार किया गया अगला प्रश्ण यव पृद्रशन क्यक्रा तो है अडिश succose का अप्यों किअ जाता तो डाईलेसिकल गुर्धे के लिए किया जतता हैं अगला प्रश्न है घाय के थनों से दूद उतरने वाला हार्मोन है तो oxytoxin जो हार्मोन है वो घाय के थनों से दूद उतरने वाला हार्मोन है अगला प्रश्न है इंटरनेट का समध्ध है तो सुद्यसोनना 24 करेट का होता है एगला प्रश्चनध पहाडों में स्वांस लेने में कटिनाई का कारण हवा का कम दबाव है एगला प्रश्चन पेंसिल का जो लेड होता हो किसका बना होता है तो पेंसिल का लेडग ग्रेफाइट का बना होता है अगला प्रश्ने अधिक्तम प्रोटीन वाला वनस्पति खाद दिये है तो अधिक्तम प्रोटीन वाला वनस्पति खाद दिये सोईबीन है प्रश्न पानी नमक मिलाने से उसका जो उबाल बिंदू होता है वो बड़े जाता है प्रश्न बारत ने पहला परमानुू इस्पोर्ड किया तो भारत ने परहला परमाण। इस्पोंट पोख्रण में किया गया, हेला प्रेशिण डाइबइटीज में रोगी का बढ़ता है तो डाइबइटीज में रोगी का शकर जो होता है, शुगर लेवल वो बढ़ता है। अग्या प्रेश्नaffen है चंद्रमा पर क्या अभिपारी है तो वाई टू के का मतलब वर्स 2000 से हैं अगला प्रशने भारत के मुख्य लडाकु टेंग का नाम क्या है तो भारत के मुख्य लडाकु टेंग का नाम अर्जुन है अगला प्रश्न है ट्रेकोमा विमारी का संबंद आगला प्रश्न है अशुद्य रख्त हर्देय तक पहुँचता है और जो शुद्य रखते वह अपस वह शरीर के विविन भागों तक धमनियों के द्वारा पहुचता है उसके बाद उत्तम विदुत सू चाल लगें तो गिल्ला कपड़ा जो है उत्तम विदुत सू चाल लगें अगला प्रश्न है संतुलित बोजन में केलोरी की मात्रा होनी चाहिए तो संतुलित बोजन में केलोरी की मात्रा 3000 केलोरी होनी चाहिए अगला प्रश्ण है प्राकर्ति गेस को दर्व में बदलने हित्तु क्या देना पड़ेगा तो उसके लिए दाब देना पड़ेगा अगला प्रश्ण है पेट्रोलियम और ओलियम कहते हैं तो तेल को ओलियम कहा जता है उसके बाद नीरापद दिया सलाई का मतलब है तो दिया सलाई पर लगे मसाले को नीरापद कहा जाता है अगला प्रश्ण है रेविज निदान के टिक्के का अविश्कार किस ने किया तो लुई पास्चन ने रेविज टिक्के का अविश्कार किया अगला प्रश्न है विदूत मीटर गणक उप्योगी ता उर्जा बताता है तो यूनीट में जो उर्जा का खपत हुआ है वो यूनीट में बताता है अगला प्रश्न है धाउनी का मात्रक है तो धाउनी का मात्रक डेसिबल है अगला प्रश्ने चंद्रमा पर उतरने वाला पर्थम मालनौ था तो चंद्रमा पर उतरने वाला पर्थम मालनौ नहील आर्म स्ट्रोंग था अगला प्रशने बाई साइकिल टायर का विश्कार किस नहीं किया तो जेपी डनलप के दुआरा बाई साइकिल टायर का विश्कार किया गया अगला प्रश्ण हीरोशीमा पर पर्थम पर्मानु कभ गिराया गया तो 6 अगस्त 1945 को हीरोशीमा पर पर पर्थम पर्मानु गिराया गया था अगला प्रशन है टेलीफोन का विश्कार किस ने किया तो अलेक्जेंडर ग्रहम बेल के दुवरा टेलीफोन का विश्कार किया गया अगला प्रशन है पाईरिया लोग मुक्यत संबंदी थे तो पाईरिया लोग दातों से संबंदी थे दोस्तों इसके अंदर हमने लगबग 200 प्रेशन कवर किये हैं जो पिछले वर्षों के जो भी राजस्तान पुलिस कॉंस्टेबल के जो एक्जाम हुए है यह सारे प्रेशन उनी से लिए गए हैं तो अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप हमारे वी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुर्यांत पहुँच सके दन्यवाद दोस्तों